नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आपको मैं बता दूं कि बिहार की आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए एक महत्वपूर्ण निर्देश जारी हुए हैं, जिसमें आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन हेतु एक नया पत्र जारी किया गया है, जिसमें बिहार की आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए कुछ निर्देश दिए गए हैं कि आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन कैसे करना है, बच्चों की उपस्थिति क्या रहेगी, आंगनबाड़ी केंद्रों पर कौन-कौन सी गतिविधियां करनी है, तमाम तरह की जो जानकारी है आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनें ध्यान से और लास्ट तक जरूर देखें, जिससे कि आंगनबाड़ी केंद्रों के जो संचालन है उसके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको आंगनबाड़ी से जुड़ी नई नई जानकारियाँ समय समय पर मिलती रहे। तो देखिए, icds निदेशालय ने एक पत्र जारी किया है, जिस पत्र का यहाँ पे डेट देख पा रहे होंगे चौबीस एक दो हज़ार बाईस, जिसकी संचिका संख्या है तीन सौ सत्रह। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक चीज़ मेंशन किया गया है, जो कि ये लेटर अति महत्वपूर्ण है बिहार की आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए। इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds, और यहाँ पे देख सकते हैं नीचे सेवा में सभी जिला पदाधिकारी यानी सभी डीएम को ये, ये लेटर भेजे गए हैं। तो ये लेटर काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आप इस लेटर का जो विषय देखेंगे, देखिए आंगनबाड़ी केंद्र के संचालन के संबंध में, उसके जस्ट नीचे देखेंगे निदेशालय पत्रांक तिरपन चौवन दिनांक बाईस दस दो हज़ार इक्कीस, यानी इसके संबंध में एक और पत्र जब जारी किया गया था बाईस दस दो हज़ार इक्कीस, उसी के आलोक में आपको ये जो आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन है वो करना है। तो मैं ये वाला पत्र भी आपको दिखाऊंगा, इसलिए आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। महाशय, उपर्युक्त विषय के संबंध में सूचित करना है कि क्षेत्र भ्रमण के दौरान आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन पूर्व निर्देश के अनुसार आंगनबाड़ी सेविकाओं एवं महिला पर्यवेक्षिकाओं द्वारा नहीं किया जा रहा है। अतएव अनुरोध है कि अपने जिला अंतर्गत सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल के आलोक में केंद्र संचालन करना सुनिश्चित किया जाए तथा केंद्र संचालन का समय पूर्व में दिए गए निर्देश के आलोक में संचालित किया जाए। जैसे कि पूर्व में आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को मालूम होगा कि कुछ निर्देश दिए गए थे, आपको नहीं मालूम है तो चलिए मैं आपको यहाँ पे ये जो लेटर दिया गया है पत्रांक तिरपन चौवन बाईस दस दो हज़ार इक्कीस को जो लेटर जारी हुआ था, जिसमें कि आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन हेतु तो कुछ दिशा निर्देश दिए गए थे। चलिए मैं उस लेटर को भी आपको दिखा देता हूं, जिस, जिससे कि आपको क्लियर जानकारी मिल जाए कैसे आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन करना है।
तो देखिए icds विभाग की तरफ से ये भी लेटर जारी हुआ था, जिसका पत्रांक यहाँ पे देख सकते हैं तिरपन चौवन और बाईस दस दो हज़ार इक्कीस, यानी कि बाईस अक्टूबर को ही ये लेटर जारी किया गया था। देख सकते हैं इस लेटर को भी अति महत्वपूर्ण बताया गया है। जैसे कि यहाँ पे सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी और सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को ये लेटर जारी किए गए थे। इस लेटर का विषय भी यहाँ पे आंगनबाड़ी केंद्र के संचालन के संबंध में है। अब यहाँ पे आप लोग ध्यान से समझिएगा। उपर्युक्त विषय के संबंध में सूचित करना है कि दिनांक 24/9/2021 को आपदा प्रबंधन समूह बैठक में आंगनबाड़ी केंद्रों को खोले जाने की स्वीकृति के आलोक में आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन हेतु तैयार चेकलिस्ट एवं मार्गदर्शिका एसओपी के सहयोग से दिनांक 25/10/2021 से आंगनबाड़ी केंद्रों पर बच्चों को प्रतिदिन गर्म पका भोजन यानी हॉट कुक मील उपलब्ध कराया जाएगा। जैसे कि कोविड नाइन्टीन संक्रमण के बाद जब आंगनबाड़ी केंद्रों को खोला गया, उसमें ये बताया गया कि आपको आंगनबाड़ी केंद्र खोलने हैं, उसमें जो बच्चे आएंगे, जो 50% बच्चों की उपस्थिति रहेगी, उसी के अनुसार आपको हॉट कुक मील यानी गर्म पका भोजन दिया जाएगा। तथा दिनांक 15/11/2021 से आंगनबाड़ी केंद्रों पर पूर्व की भांति की जाने वाली सभी गतिविधियों का संचालन प्रारंभ किया जाएगा। यानी जो सभी गतिविधियां हैं, जैसे कि गोद भराई, अन्नप्राशन और भी तमाम तरह की जो गतिविधियां हैं वो संचालन किया जाएगा। केंद्र संचालन की अवधि यहाँ पे देख सकते हैं नवंबर 2021 से 31 मार्च 2022 तक पूर्वाह्न 10 बजे से अपराह्न 2 बजे तक निर्धारित की जाती है। जैसे कि ये जो दिशा निर्देश दिए गए हैं वो अभी 31 मार्च 2022 तक चलने वाले हैं, जबकि आपको आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन 10 बजे से लेके 2 बजे तक करना है। अतएव निर्देश दिया जाता है कि अपने जिला अंतर्गत सभी आंगनबाड़ी केंद्रों को ससमय संचालन कराना सुनिश्चित किया जाए। तो देखिए यही जो दिशा निर्देश है, इन्हीं दिशा निर्देशों का पालन करते हुए आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन करना है। जैसे कि जो आंगनबाड़ी केंद्र के उपस्थिति है जिसमें बच्चों को बुलाना है, तो उसमें 50% उपस्थिति के साथ जो कोविड नाइन्टीन का प्रोटोकॉल है उसको ध्यान में रखते हुए बच्चों को हॉट कुक मील भी यानी कि गर्म पका भोजन भी देना है। साथ ही साथ जो बच्चे आएंगे आंगनबाड़ी केंद्रों पर उनको समय समय पर सैनिटाइजर से हाथ और वगैरह की साफ़ सफाई भी करनी है। साथ ही साथ जो आंगनबाड़ी सेविका सहायिका है वो भी मास्क का प्रयोग करेंगी। तो इन्हीं तमाम तरह की जो प्रोटोकॉल हैं उसको ध्यान में रखते हुए आपको 10 बजे से लेकर 2 बजे तक आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन करना है। तो उम्मीद है आप सभी को इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो आप सभी को पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को शेयर जरूर करें। आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।